आज हमारी बहुत संतुष जनक हमारी बात वही बहुत अच्छी बात वही अब गए थे तुकि अब चुनाओ का महौल बन रहा है दो चार कामतों में और जहां जहां चुनाओ का महौल है वहाँ पर विशे उठते अंग को जो हमारे स्थानिय निता है वहाँ से भीचते हैं तो छोटा चुनाओ पंजाब में है तो पंजाब में जो भी वहाँ पर लेवल प्रेंग फीर्फुल लेकर जो भी निर्णे होते हैं उस पर थोड़ा सा एक बार फिर थ्याम देने इलेक्शन कमिशन वाले ऐसा हमने उनसे आग्रे किया है लिकिन करनातर के संबंद में हम बहुत तंटुष्ट हैं और आभारी हैं इलेक्शन कमिशन के कि बहुत घहराई से और बहुत सुर्मूच के साथ इलेक्शन कमिशन में बहुत सुकूम से हमारी बात को सुना समझा और उसके पास उसके बात बहुत बहुत अच्छी पॉजिटिव प्रतिक्रिया उस पर क जिससे के हमारा मनोबल बहुत बढ़ता है और मैं मानता हूँ के लोगता अंत्रिक प्रणाली के लिए ये बहुत अच्छा संकेत है करनाटक के संबंद में दो तीन विशे उठे दिए एक विशे ये था और हमारे भाई नासरे साब वहीं से हैं करनाटक से राजसेबाय के एं जारी होने से बिलकुल आख्री शणों में लास्ट माइल में बहुत सारी तेंडर्स की घोषना की गई जो तेंडर्स एक्सेप्ट किये गए हैं हमने ये निवे दिया एलेक्शन कमिशन से कि जो एलेक्शन कमिशन का जूरिस्दिक्शन है वो कोड अप कॉंडक्ट लागू होने के बाद से जाने के एलेक्शन की घोषना होने के बाद से उनको मिलता है जो रिस्दिक्शन जो है उनका अधिकार छेत्र बनता है लेकिन जहां पर कोई ऐसी बात बिलकुल एक दिन, दो दिन, चार दिन पहले हुई हो जिसका प्रभाव इलेक्शन के समय और कोड अब क पोछब करेंगे यहां तक के टेंदर को रोकने की आवस्चता होगी तो वो भी हम करेंगे वो कभी जैसे भी ओ निर्ने लिया गया हो अगर वह चुर्ण का प्रभाव के समय में यानि के समय में है तो उस पर रोक लगाना आवश्च्छख है और इसके लिए हम election commission के आभारी है दूसरा मुद्दा हमें जो बाते रखनी है जो आम जनता के सामने हमें जो रखना है और जो हम डिजाइनिंग करते हैं, पोस्कर बनाते हैं, छोटी-छोटी हम ख्लिप बनाते हैं, उन पर बहुत सारी पर हमको आग्या नहीं मिल पाई है, हमें अप्रूदल नहीं मिल पाया है, और हमारा ये मानना है कि लेविन प्लेंग फील में उस तर पूरर वि कहा, कि यहां से इक कुछ अधिकारी यहां से कल जा रहे हैं और बाती होई नास्वर ब्रफा ने ये कहा, कि हम उन से वह संपर करेंगे, और उन्हें नहीं में कहा, कि हम पुनर विचार कर लेंगे, ये सब सारा मैटीरल एक दफा देखकर, और वहां जो अधिकारी गरहें, उनसे वह बात करेंगे कि क्या कहीं पर कोई व्याद है कुछ मेटीरियल की आवस्चता है तो वो मेटीरियल अप्लब कराया जाए और जो मेटीरियल प्लब करना चाहते हैं उस मेटीरियल पर बिचार हो जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा जो हम संपर्क में लाना चाहते हैं ज जालंदर पर चुदा चुनाओ है और वहां पर लेबल प्लेइंग तील रहे उसको क्या वहां पर थोड़ा और भ्यान देरिक चाहर सकता है उसको उनों में नहां वह हम पर रहे हैं और वहां जो कुछ भी हो रहा है और होगा वह कोड़ अफ कॉणडक के तहत होगा और उसमें आपको कहीं कोई शिकायत नहींगे कर देंगे और बताएंगे एक आखरी एक आखरी मुद्दा ये था कि बहुत समय से बहुत समय से कोई अधिकारी कहीं किसी चेत्र में पहनात रहता है तो इलेक्शन कमिशन की है कि उस अधिकारी को तीर साल बाद चार साल बाद वहां से उसका स्थानत्र होना चाहिए हमेशा हमेशा उसको वहां नहीं रहना चाहिए और अक्सर इलेक्शन के समय उन लोगों को इलेक्शन कमिशन ही कहता है कि उनको कहीं और उनका ट्रांसफर हो जाना चाहिए हमने ये भ बहुत समय तक एक ही आदमी बैठा रहे, किसी आदमी की शिकायद नहीं है, लेकिन एक ही जगा पर बैठे रहने से कभी-कभी आदमी का एक स्वभाव बन जाता है, उसका एक thinking का एक attitude बन जाता है, जिसमें रद्दो बदल की आवशकता समय समय पे होनी चाहिए, तो क्या आप उसके कभी कर लेंगे, तो उनों हैं कि इसके कई पहलों हैं, फुक है आवाश्च का है, फुक है और रायर का एक योश्छ Transport की आटमी का है, तो इसके की औल जाता है योश्ड में नहीं और बैदना का उन्गुत्तव का है, तो इस पर आप ने पिकर सुछार पush दीए लिद I am extremely grateful to the Elections Commission having given us a very patient hearing and very positive manner in which they received a suggestion that we placed before them. Primarily we emphasized, which was necessary and is necessary for all elections, we emphasize that although Punjab has a small election exposure right now that the level playing field between ruling parties and other parties must be maintained and they assured us that there is no reason for us to expect anything but a level playing field and in that if there is any special thing that comes up to our knowledge we may bring it to them So we are satisfied with their general attitude and their preparedness for Punjab. As far as Karnatak is concerned, that was a larger matter. We raised three specific issues. We raised one issue in Karnatak about tenders that have been granted, that have been given to various parties on the eve of the Code of Conduct being introduced and the elections being announced. We requested the Election Commission to consider that although strictly speaking it is done before their role comes into the picture, the fact remains that those tenders will have an impact during the election period, that whatever money is released under those tenders would impact and influence people and therefore this is something that they should examine. We are very pleased that the Election Commission said that even if it's before the Code of Conduct coming into operation, if it has an impact on the period of Code of Conduct, we would be willing to look at it, we will be looking, we will be ready to consider whether there should be appropriate suspension or there should be appropriate steps taken to prevent payments being made during this period. That was one very important assurance that we received from the Election Commission. The second important assurance that we received from the Election Commission is about our media material that we prepare for the election campaign of various kinds in which we had some difficulty with the Media Committee not approving many of the items that we placed before them. The Election Commission said that they are sending a senior officer to Karnataka tomorrow and that senior officer will make sure that there is a review of all the material that we have made a grievance about which has not been approved and that there would be a level playing field of material which is permitted to every party in the past as well as at present and therefore if any more material is required to get the approval we will be able to place that approval and the committee will consider and review the decision that has been taken. We are extremely grateful for this as well. Third point was that the officers The officers, we suggested, we suggested this is a broad suggestion that whereas administration officers are required under guidelines to be posted or transferred after three years particularly when election is coming sometimes it happens if the Election Commission's own local units have people who are there for a very long time. We have no objection against any person per se but we said the principle should be considered that nobody remains beyond a certain reasonable period so that their attitudes don't get very fixed and there is a chance for new persons to come and apply a fresh mind and a fresh look at whatever is happening. We are very grateful that they said that this is a good suggestion that they will consider but keep in mind and experience also the performance that they have seen from officers over several elections of several governments etc. not necessarily of the same party but where they think they need to do something so we have expressed our deep gratitude to the Election Commission.